हेलो बच्चों, वेलकम टू एसएससी तक इंग्लिश ट्यूटोरियल। बच्चों, प्रैक्टिस सेट के क्रम में आज हम लोग सेट सिक्स सॉल्व करेंगे एसएससी टीयर वन एग्जाम 2020। आइए बच्चों, तो पहला क्वेश्चन देखते हैं, select the correct active form. मतलब बच्चों, ये नीचे जो सेंटेंस दिया गया है वो पैसिव फॉर्म में है और इसका एक्टिव फॉर्म हमें सेलेक्ट करना है चार ऑप्शन में से। तो आइए बच्चों देखते हैं, एक्टिव से पैसिव बनाने का जो रूल है सेम उसका अपोजिट जो है पैसिव से एक्टिव हो जाएगा बच्चों। जैसे देखिए, वाक्य का सब्जेक्ट है सुपरस्टिशंस, इसके बाद है are still, are still believed in. ये चारों वर्ड्स एक साथ हम लोग सेलेक्ट करेंगे बच्चों। ये क्यों करेंगे हम आपको आगे बताएंगे। उसके बाद आपका ऑब्जेक्ट है और ऑब्जेक्ट से पहले प्रीपोजिशन बाय का, अ, प्रयोग हुआ। जैसा कि हमने आपको बताया है कि पैसिव वॉइस में हमेशा ऑब्जेक्ट से पहले बाय का प्रयोग होता है। चलिए बच्चों देखते हैं। ये हमने इसलिए चारों सेलेक्ट किया बच्चों क्योंकि ये हेल्पिंग वर्ब है और ये मेन वर्ब है। हमेशा पैसिव वॉइस में हेल्पिंग वर्ब के बाद मेन वर्ब का प्रयोग होता है, एक्टिव वॉइस में भी सेम चीज वही होता है। इसके बाद स्टिल का प्रयोग चूंकि मुख्य, अ, क्रिया मेन वर्ब से पहले हुआ है पैसिव वॉइस में, तो एक्टिव वॉइस में भी ऐसा ही करेंगे। दूसरा चीज है इन, बिलीव्ड इन। यहाँ बिलीव्ड इन मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज है, इसको देखिए बच्चों। होता क्या है कि जो, अ, फ्रेजल वर्ब होते हैं या प्रीपोजिशनल यूज होते हैं, वर्ब और उसके बाद प्रीपोजिशन, तो इस तरह के जो यूज होते हैं बच्चों, तो अगर एक्टिव वॉइस में प्रीपोजिशनल यूज हुए हैं जैसे act upon, uh, look after, believed in, तो इस तरह से क्या होता है जब इसका एक्टिव से पैसिव बनाते हैं तो इनके प्रीपोजिशन को वर्ब से अलग नहीं करते हैं। तो उसी क्रम में यहाँ पे हम बिलीव्ड इन को एक साथ लेंगे। तो आइए बच्चों देखते हैं, वाक्य का सब्जेक्ट हो जाएगा पीपल, क्योंकि प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस टेंस है, प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस टेंस है, आर का प्रयोग हुआ है, हेल्पिंग वर्ब आर का प्रयोग हुआ है, तो ये प्रेजेंट इंडेफिनिट में बदल जाएगा और इस थर्ड फॉर्म को हम लोग वर्ब की जो थर्ड फॉर्म है बिलीव्ड इनको फर्स्ट फॉर्म में बदल देंगे। तो पीपल के साथ प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में कोई हेल्पिंग वर्ब तो प्रयोग होगा नहीं, सीधे सीधे वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का प्रयोग होगा। तो देखिए पीपल स्टिल बिलीव आपको कहीं मिल रहा है, पीपल स्टिल बिलीव, और ये आपको मिल रहा है सेकेंड नंबर ऑप्शन में, people still believe in, believe के साथ इनका भी प्रयोग होता है, हुआ है, और यहाँ पे वाक्य का सब्जेक्ट जो है वो ऑब्जेक्ट रूप में आ जा रहा है सुपरस्टिशंस। तो इस तरह से आपका सेकेंड नंबर ऑप्शन जो है बच्चों वो हमारा करेक्ट आंसर होगा। चलिए बच्चों, उम्मीद है आप लोगों को समझ में आ रहा होगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए। चलिए बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। Given below are four jumbled sentence, select the option that give their correct order. चार जम्बल्ड सेंटेंस है बच्चों, इनको करेक्ट ऑर्डर में लगाना है। बट से कोई वाक्य शुरू आमतौर पे नहीं होता है, इसलिए हम लोग एक ऑप्शन को यहाँ से कैंसिल कर देंगे। फिर आपके पास तीन ऑप्शन बनते हैं, बी डी, बी, सी और डी, तीन ऑप्शन बचते हैं। आइए देखिए, learning our mother tongue is important and everyone should start there. There is because proficiency in the language can lead to better opportunities. Learning English, however, is important for practical reason. और फर्स्ट क्वेश्चन है but that is for an emotional reason. देखिए बच्चों, learning mother tongue is important, everyone should start there, but that is for an emotional reason. हम लोग मदर टंग क्यों पढ़ते हैं? इमोशनल रीजन के लिए। आगे है learning how, learning English however is important for practical reason. और इंग्लिश क्यों इंपॉर्टेंट है? प्रैक्टिकल रीजन के लिए। अब हमें क्रम एक मिल रहा है बच्चों, बी ए और उसके बाद डी। बी ए डी आपको जहां मिल जाए वही आपका करेक्ट आंसर होगा। देखिए बच्चों यहाँ पे बी ए डी तीन ऑप्शन करेक्ट मिला और पहला वाक्य आपका जनरल सेइंग से शुरू होता है जैसे हमने बताया, और जनरल सेइंग है this is because proficiency in the language can lead to better opportunities. Language में आपकी प्रोफिशिएंसी रहेगी तो आपको बेहतर अवसर मिलेगा और इसलिए लैंग्वेज पढ़ना चाहिए। कौन कौन सी पढ़नी चाहिए? एक तो अपनी मदर टंग पढ़नी चाहिए क्योंकि इससे आपका इमोशनल अटैचमेंट होता है, और सेकंड इंग्लिश पढ़नी चाहिए क्योंकि इससे आपके प्रैक्टिकल रीजन के लिए इसको पढ़ना चाहिए। तो इस तरह से बच्चों हमारा थर्ड नंबर ऑप्शन सही होगा। चलिए बच्चों तीसरा क्वेश्चन देखते हैं, और तीसरा क्वेश्चन में दे रहा है most select the most appropriate antonyms. Antonyms यहाँ पे सेलेक्ट करना है बच्चों, और वर्ड है विजिलेंट। विजिलेंट मीन्स बच्चों होता है, हिंदी में इसको कहते हैं सतर्क। विजिलेंट मीन्स होता है सतर्क, केयरफुल। चूंकि हम लोगों को इसका एंटोनिम्स खोजना है तो एंटोनिम्स हो जाएगा केयरफुल का एंटोनिम्स होता है बच्चों केयरलेस, केयरफुल का एंटोनिम्स होता है केयरलेस। तो इस तरह से हमारा फर्स्ट नंबर ऑप्शन ही सही होगा। केयरफुल का एंटोनिम्स होता है केयरलेस। बाकी केयरफुल जो है वो विजिलेंट का ही सिनोनिम्स है। विजिबल मीन्स होता है दृश्य जिसे देखा जा सके, और इल्यूसिव मीन्स होता है टाल मटोल करने वाला। चलिए बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन है select the most appropriate synonyms. अगले क्वेश्चन में बच्चों सिनोनिम्स पूछ रहे हैं और कॉन्साइज सिनोनिम्स किसका पूछ रहे हैं? कॉन्साइज का। और कॉन्साइज मीन्स होता है बच्चों संक्षिप्त। कॉन्साइज मीन्स होता है संक्षिप्त, इसको हिंदी में कहते हैं संक्षिप्त। मत, संक्षिप्त मतलब होता है बच्चों शॉर्ट, जिसे शॉर्ट बोलते हैं। और शॉर्ट का चूंकि सिनोनिम्स खोजना है तो सिनोनिम्स हो जाएगा ब्रीफ। ब्रीफ मीन्स भी होता है संक्षिप्त। बच्चों आमतौर पे आप देखते हैं एग्जाम में आता है डिस्क्राइब ब्रीफली, संक्षिप्त में वर्णन कीजिए। तो इस तरह से आपका कॉन्साइज का, अ, करेक्ट सिनोनिम्स हो जा-, हो जाएगा, अ, ब्रीफ, जबकि लेंदी जो है वो एंटोनिम्स हो जाएगा कॉन्साइज का। लेंदी मीन्स होता है लंबा, कॉम्प्लेक्स मीन्स होता है जटिल, और डिटेल मीन्स भी लंबा होता है बच्चों। तो ये डिटेल और लेंदी, ये, ये दोनों वर्ड जो है सिनोनिम्स हो जाएगा कॉन्साइज का, सॉरी एंटोनिम्स हो जाएगा, और ब्रीफ जो है सिनोनिम्स हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों है, select the most appropriate option to substitute the underline segment. Underline segment को सब्स्टिट्यूट करना है, मतलब सीधे सीधे नो वन सब्स्टिट्यूशन का क्वेश्चन है बच्चों। क्वेश्चन आइए पढ़ते हैं। She was so tired to work any longer, so tired to work any longer. आइए बच्चों, एक आप एक कंस्ट्रक्शन इंग्लिश में होता है to T double O dash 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 to, ये कंस्ट्रक्शन होता है बच्चों। टू टू का प्रयोग आपको आमतौर में कंजंक्शन में, आमतौर पे कंजंक्शन में पढ़ाया जाता है। जैसे she was too tired to walk, इसका मतलब होगा बच्चों वह इतनी कमजोर है कि वो चल नहीं सकती, ये होता है। तो इस तरह ये आपका कंस्ट्रक्शन होता है टू और टू का बच्चों। तो इस वाक्य में इसी कंस्ट्रक्शन का प्रयोग होगा। She was so tired to work की जगह पे होगा she was too tired to work, she was too tired to work. अगर यहाँ पे होता she was so tired that she can not work any longer, तो वाक्य आपका सही होता, क्योंकि सो के बाद कैन not का प्रयोग होता है। तो इसलिए बच्चों आपका correct answer, uh, second number option होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। In the sentence identify the segment which grammatical error. Grammatical error है बच्चों, यहाँ पे क्या होता है, देखिए सेंटेंस इंप्रूवमेंट में आपको करने, क्या करना है, चार ऑप्शन में से जो करेक्ट ऑप्शन है वही यहाँ पे इंप्रूवमेंट करना होता है, मतलब करेक्ट आंसर को टिक करना होता है। और ग्रामेटिकल एरर में जो आपका रॉन्ग आंसर होगा, जो रॉन्ग ऑप्शन होगा वो टिक करना होता है। तो आइए देखते हैं। The child along with his parents were, the child along with his parents. देखिए बच्चों, ये कोई नया क्वेश्चन नहीं है, हम बताते हैं आपको, कंटिन्यू बताते हैं कि एसएससी का एक सेट पैटर्न है, एसएससी का एक सेट पैटर्न है और उस पैटर्न से वो बाहर आमतौर पे नहीं जाता है। एक आध दो क्वेश्चन बाहर से डाल दे वो अलग की चीज़ है, नहीं एकदम सेट पैटर्न पे वो क्वेश्चन पूछता है। और इस तरह के हमने अभी तक पाँच छः सेट जितने भी सॉल्व किए हैं, इस तरह के क्वेश्चन हमको देखने को मिल गए हैं। देखिए बच्चों, अच्छा एक चीज और ध्यान रखिएगा बच्चों कि जैसे हम अभी क्या कर रहे हैं, सीजीएल 2020 का एग्जाम का पेपर लेके सॉल्व कर रहे हैं, तो एक टाइप के जो एग्जाम होते हैं, जो आपके एक एग्जाम है, मतलब सेम एग्जाम में सेम टाइप का पैटर्न रिपीट कर रहा है बच्चों, ये भी ध्यान देने वाली चीज है। तो मान लीजिए आपका एग्जाम अगर है एक आध वीक पहले आपके किसी फ्रेंड का एग्जाम है, तो कम से कम एक बार उससे कॉमन आइडिया आप ले, ले सकते हैं कि किस टाइप का क्वेश्चन पूछ रहा है। तो सेम क्वेश्चन तो रिपीट नहीं कर रहा है, मगर यहाँ हम देख रहे हैं बच्चे सेम पैटर्न रिपीट कर रहा है, तो ये पैटर्न रिपीट कर रहा है। तो ये इस तरह से आप अगर कुछ टिप्स ले लेंगे आप अपने फ्रेंड से जो कि आपसे पहले एग्जाम दे चुका है, तो वो आपके लिए ज़्यादा हेल्पफुल होगा। चलिए बच्चों, हमने आपको बताया कि जब दो subject, subject number one the child और सब्जेक्ट नंबर दो है, दो है हिज पेरेंट्स, जब दो, दो सब्जेक्ट अलोंग विथ से जुड़े रहते हैं, अलोंग विथ के साथ और भी कुछ वर्ब आते हैं जैसे as well as, along with, together with, with, like, unlike, इस तरह से। इन सब कंजंक्शंस के माध्यम से दो, जब दो सब्जेक्ट जुड़े रहते हैं तो जो वाक्य में वर्ब का प्रयोग जो होता है वो हमेशा पहले वाले सब्जेक्ट के अनुसार होता है। अर्थात इन कंजंक्शन से पहले प्रयुक्त नाउन अगर सिंगुलर है तो यहाँ पे सिंगुलर वर्ब का प्रयोग होगा, और यदि प्लूरल नाउन है तो प्लूरल वर्ब का प्रयोग होगा। तो चाइल्ड क्या है बच्चों, चाइल्ड एक सिंगुलर नाउन है, यहाँ पे वाच की जगह पे, वर की जगह पे वाच का प्रयोग होगा। चाइल्ड एक सिंगुलर नाउन होता है और चाइल्ड का प्लूरल जो होता है वो चिल्ड्रेन होता है। तो इसलिए बच्चों यहाँ पे जो है हम लोग करेक्ट आंसर हमको क्या मिलेगा, आइए देखते हैं। वर, वर जो है ये करेक्ट आंसर होगा जिसमें वर दिया हुआ है, क्योंकि हम लोग वर का यूज यहाँ पे गलत हुआ है और वर को रिप्लेस करना चाहिए वाज से। इस तरह से आपका fourth number answer, fourth number option जो है इसमें आपको करेक्ट मिलेगा। चलिए बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, question number seven, appropriate meaning of the underline idioms. Idioms पूछ रहा है, put the cart before the horse. देखिए बच्चों इडियम्स है और यहाँ पे इससे पहले क्या होता है, इडियम्स दो तरीके से पूछता है बच्चों। कभी-कभी तो सीधे ये अंडरलाइन इडियम्स जो है ये सीधे दे देता है और उसकी मीनिंग दे देता है, कभी-कभी ये वाक्यों में प्रयोग करके देता है। तो जब वाक्यों में प्रयोग करके देता है बच्चों तो एक तरह से आपको एक क्लू दे देता है और आपको करना और ज्यादा आसान हो जाता है। देखिए one must learn to prioritise in life. Life में क्या होती है, प्राथमिकताएं सेट करनी चाहिए, प्रियोरिटीज जो है आपकी सेट होनी चाहिए कि कौन सा काम हमें पहले करना है और कौन सा काम हमें बाद में करना चाहे। ये प्रियोरिटी होती है। जैसे आप मान लीजिए अभी आप स्टूडेंट हैं और आप तैयारी कर रहे हैं कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए, आप जानते हैं प्री में इंग्लिश, मैथ, जीएस, रीजनिंग सारा कुछ पूछता है, मेंस में आपको मैथ और इंग्लिश पूछता है, तो आपकी तैयारी उसी तरीके से होती है। पता चले आपका रीजनिंग का केवल 25, आपके पूरे सिलेक्शन में केवल रीजनिंग का 25 नंबर का रोल है और आप पूरा समय रीजनिंग पे दे रहे हैं, तो ये आपकी सही प्रियोरिटी नहीं है। प्रियोरिटी कैसे है, जो सबसे ज़्यादा जिसका रोल होता है मैथ है, इंग्लिश है, उसके बाद जिसका कम रोल होता है उसको कम टाइम दीजिए, जिसका ज़्यादा रोल होता है ज़्यादा टाइम दीजिए। उसी तरह से यहाँ पे देख रहा है कि प्रियोरिटी सेट होनी चाहिए लाइफ में। यहाँ पे क्या है कि never pays to put the cart before the horse, मतलब कार्ट इस, अगर इस पर्टिकुलर इस सेंटेंस uh, का भी सेगमेंट का भी मीनिंग निकाले तो आपको मिल जाएगा put the cart, cart means होती है गाड़ी, बिफोर द हार्स, हार्स से हार्स मीन्स होता है घोड़ा। बैलगाड़ी आप देखते हैं, बैलगाड़ी या घो-, घोड़ा गाड़ी जो तांगे होते हैं, क्या होता है कि पहले गाड़ी होती है उसके बाद जो है उसके सामने, मतलब गाड़ी होती है, put the cart before the horse, मतलब uh, गाड़ी जो है वो गाड़ी के, के आगे वो रखा जाता है हार्स को। ऐसा नहीं होता कि हार्स के आगे गाड़ी रखी जाती है, ऐसा नहीं होता है। पहले गाड़ी होती है उसके आगे घोड़ा होता है, ऐसा नहीं होता कि पहले घोड़ा होता है उसके बाद गाड़ी होती है। तो ये प्राथमिकताएं जो है गलत सेट हो जाती है। तो इसलिए यहाँ पे इसका करेक्ट आंसर, मतलब आपको बेतरतीब क्रम में किसी चीज़ को अरेंज नहीं करना चाहिए, मगर प्रॉपर क्रम में किसी भी चीज़ को प्रॉपर क्रम में अरेंज करना चाहिए। और इस तरह से अगर हम देखें तो इसका जो है करेक्ट आंसर अगर आप तीनों में पढ़ेंगे तो आपका सेकेंड ऑप्शन आंसर जो है वो सही मिलेगा, do the last thing first. मतलब आपको ऐसा नहीं है कि पहला चीज लास्ट वाला पहले कर लेना चाहिए और पहले वाला लास्ट में कर लेना चाहिए। तो इस तरह से करेक्ट आंसर इसका सेकेंड नंबर ऑप्शन होगा बच्चों। आइए क्वेश्चन नंबर 8 देखते हैं। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 8, और यहाँ पे दे रहा है select the word which means the same as the group of word given. यहाँ पे वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन का, अ, क्वेश्चन है बच्चों। यहाँ पे ग्रुप ऑफ वर्ड दिया है, इसके लिए आपको एक वन, अ, वर्ड सेलेक्ट करना है। The act of looking back, the looking back on past time. यहाँ पे है looking back on past time, चार ऑप्शन हुआ है। इंट्रोस्पेक्शन, अ, अ, पहला है इंस्पेक्शन, दूसरा इंट्रोस्पेक्शन, तीसरा है रेट्रोस्पेक्शन और चौथा है सरकमस्पेक्शन। चार, चारों वर्ड, चारों वर्ड, अ, बच्चों बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये आप, अ, याद कर लीजिएगा, आपको इन फ्यूचर ये वर्ड बिल्कुल एग्जाम में, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इंस्पेक्शन, इंस्पेक्शन मीन्स होता है बच्चों निरीक्षण, इंस्पेक्शन मीन्स होता है निरीक्षण। जब आप जाएंगे, जब आपका सिलेक्शन होगा उसके बाद जब आप जॉब में जाएंगे और सेंट्रल गवर्नमेंट के किसी भी कार्यालय में जब आप होंगे और काम करेंगे तो हर क्या होता है कि आपका काम कैसा चल रहा है, आप रूल्स एंड रेगुलेशन फॉलो कर रहे हैं कि नहीं, प्रॉपर तरीके से अपने टास्क को जो है वो सही से कर रहे हैं कि नहीं, इसके लिए इंस्पेक्शन होता है। वो क्वार्टरली भी होता है और हाफ ईयरली भी होता है, एनुअली भी होता है। अलग-अलग डिपार्टमेंट का अलग-अलग रूल्स है। तो इसी को इंस्पेक्शन को निरीक्षण कहते हैं हिंदी में। चलिए दूसरा है बच्चों इंट्रोस्पेक्शन। इंट्रोस्पेक्शन मीन्स होता है बच्चों आत्म अवलोकन। आत्म अवलोकन, इंट्रो, इंट्रो मीन्स क्या होता है बच्चों? इंट्रोडक्शन, मतलब अपने बारे में आप जब किसी को बताते हैं तो उसको इंट्रोडक्शन कहा जाता है। उसी तरह से जब निरीक्षण आप अपना करते हैं तो उसको इंट्रोस्पेक्शन कहा जाता है। हमने यहाँ बताया आपको इंस्पेक्शन होता है निरीक्षण करना, और इंट्रो शब्द उसके आगे लग गया तो इसका मतलब आप, आप अपना निरीक्षण कर रहे हैं, आत्मनिरीक्षण कर रहे हैं। जबकि यहाँ कह रहा है लेक एक्ट ऑफ लुकिंग बैक, आपको पीछे का जो है कि निरीक्षण करना है। तो इसके लिए इसके लिए करेक्ट शब्द जो है बच्चों वो है रेट्रोस्पेक्शन, रिट्रो, रेट्रोस्पेक्शन। और रेट्रोस्पेक्शन को बच्चों हिंदी का जो एग्जैक्ट मीनिंग होता है उसको कहते हैं सिंहावलोकन, सिंहावलोकन। और सिंहावलोकन क्यों कहते हैं बच्चों? क्योंकि एक जब जो शेर होता है, जंगल का राजा जो होता है, उसकी एक आदत होती है जब वो 10-20 कदम चल लेता है तो एक बार वो पीछे मुड़ के देखता है। और इसी आदत के इसी आदत की वजह से इसका, इस शब्द का निर्माण हुआ सिंहावलोकन, और उसी को इंग्लिश में रेट्रोस्पेक्शन कहते हैं, एक्ट ऑफ लुकिंग बैक, आपको पीछे देखने का जो है कार्य उसको हम रेट्रोस्पेक्शन कहते हैं। और ये जो होता है सरकमस्पेक्शन एक अलग शब्द होता है बच्चों, जिसका मतलब होता है एहतियात। कोई काम जब हम एहतियात के तौर पे करते हैं तो उसके लिए सरकमस्पेक्शन शब्द का प्रयोग करते हैं। आइए बच्चों, उम्मीद है समझ में आ रहा होगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और आगे देखते हैं question number nine. Select the most appropriate synonyms of the given word. Synonyms है बच्चों, और सिनोनिम्स वर्ड क्या है? एक्साल्ट। एक्साल्ट है, और इस चार वर्ड का हमें, एक्साल्ट का हमें, इन चारों वर्ड का हमें सिनोनिम्स इसमें खोजना है। एक्सट्रैक्ट मीन्स होता है निकालना या सार, चैलेंज मीन्स होता है किसी को चुनौती देना, कंडेम मीन्स होता है निंदा करना, और प्रेज मीन्स होता है प्रशंसा करना, जो कि करेक्ट सिनोनिम्स है एक्साल्ट का। एक्साल्ट मतलब होता है प्रशंसा करना और प्रेज मीन्स भी होता है प्रशंसा करना। एक्सट्रैक्ट मीन्स होता है निचोड़ या सार, किसी चीज का जो सार होता है उसको एक्सट्रैक्ट कहते हैं। सार मतलब समरी भी होता है बच्चों, हिंदी इनको जो है इंग्लिश में समरी कहते हैं। समरी का सिनोनिम्स एक्सट्रैक्ट होता है। चैलेंज मीन्स आप जानते हैं किसी को चुनौती देना, और कंडेम मीन्स होता है निंदा करना, जबकि प्रेज मीन्स होता है प्रशंसा करना। ये एक दूसरे के विलोम शब्द है।
अपोजिट हैं, ये एक दूसरे के अपोजिट है कंडेम और प्रेज। चलिए बच्चों एक नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, select the correctly spelled word. Select the correctly spelled word, और करेक्टली स्पेल्ड वर्ड में आपका जो करेक्ट आंसर है बच्चों वो होगा A R G U M E N T, argument. Argument means होता है बच्चों किसी के साथ लड़ाई करना, झगड़ा करना, बहस करना, ये आर्ग्यूमेंट होता है। हिंदी में इसका मतलब होता है आर्ग्यूमेंट का, और करेक्ट स्पेलिंग होती है A R G U M E N T. चलिए बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है select the most appropriate meaning of the underline idioms. फिर इडियम्स आ गया बच्चों, फिर इडियम्स आ गया, और इडियम्स है speaks volume. His success at such young age speaks volume for his talent. Speaks volume means होता है किसी चीज को पब्लिकली कहना, पब्लिकली अनाउंसमेंट। और ये कह रहा है कि उसका इतने कम यंग, कम एज में इतनी बड़ी सफलता, वो स्पीक्स वॉल्यूम है, वो अपने आप में उसके टैलेंट को जो है कि बयां कर रहा है, अपने आप में उसके टैलेंट को एक्सप्रेस कर रहा है। तो स्पीक्स वॉल्यूम मतलब होता है पब्लिकली अनाउंसमेंट। चलिए बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन है, one should never with the rule of driving. चार शब्द है बच्चों, ट्रिफल, ट्रिफल मीन्स तुच्छ होता है, रेकन, रेकन भी एक अलग का शब्द है जिसका मतलब होता है बिलीफ, और टेम्पर और टेम्पर दो शब्द है बच्चों। ये तो टेम्पर है टेम्परामेंट वाला, जिसे कहते हैं टेम्परामेंट इनका थोड़ा गर्म है, टेम्परामेंट ठीक नहीं है, हम लोग बोलते हैं मतलब नेचर। और ये जो टेम्पर है, टेम्पर आप आमतौर पे आप लोग कहते हैं जब किसी का जैसे कोई, कोई वीडियो, कोई नेताजी लोग कोई उल्टा सीधा बयान दे दिए और उसके बाद जो है वीडियो उनका जारी होता है प्रेस वाले, तो वो कहते हैं वो टेम्पर्ड वीडियो है, मतलब उस वीडियो के साथ छेड़छाड़ हुई है, हमारे बयान के साथ छेड़छाड़ हुई है, उसी को टेम्पर कहते हैं। T A M P E R, tamper means होता है छेड़छाड़ करना। तो यहाँ पे कह रहा है we should never tamper with the rule of driving, जो ड्राइविंग का रूल है इसके साथ कभी हमें छेड़छाड़ नहीं करनी चाहिए। चलिए बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, select the word which means the same as the group of word. One word substitution है बच्चों, that which can, which can not be satisfied, जिसे संतुष्ट नहीं किया जा सके। सीधे सीधे आपका सेकेंड नंबर ऑप्शन होगा इनसैटिएबल। बच्चों ये इन सीरीज वाले भी क्वेश्चन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट, इंपॉर्टेंट होते हैं ये वर्ड्स, और आपके एग्जामिनेशन में अक्सर पूछे जाते हैं। ले दे के हार्डली, अ, 20-25 तो हम ज़्यादा कह दे 10-15 वर्ड है जो इंपॉर्टेंट है वो लगातार पूछे जाते हैं। तो ये आप इसको, अ, आप इसको रिवाइज कर लीजिएगा, पढ़ लीजिएगा। और इसके लिए हमने बताया, ये जो जिस बुक का स्क्रीनशॉट आप देख रहे हैं ऊपर अपने सामने, अपने मोबाइल के सामने, ये बुक हमारे द्वारा, मेरे द्वारा ही लिखित है बच्चों। English grammar and word power SSC के लिए स्पेशली है और यूनिक पब्लिश द्वारा पब्लिश्ड है। बहुत शानदार बुक है, इसको लीजिए आपको। इसमें ग्रामर और वर्ड पावर और पूरा प्रैक्टिस सेट का एक पूरा कॉम्बिनेशन, बहुत अच्छा कॉम्बिनेशन है। और जहां तक मेरा अनुभव है, एसएससी एसएससी एग्जाम के लिए अभी तक इससे बेस्ट बुक हमने नहीं देखी। आप एक बार देखिए, इसको खरीदिए, जाइए बुक स्टॉल पे, आप अपने नज़दीकी बुक स्टॉल पे जाइए, इस बुक को मांगिए, पढ़िए। और हम ये नहीं कहते ज़्यादा ही खरीद लीजिए, पढ़िए, आपको खुद अंदर से फील होगा, अंदर से आपकी आवाज़ आएगी कि निश्चित रूप से अगर हमें एसएससी में एक अच्छा स्कोर करना है तो इस बुक को हमें पढ़ना ही पड़ेगा, या तो अगर हमें समय बचाना है फालतू चीज़ों से तो हमें इस बुक को ही पढ़ना पड़ेगा, क्योंकि इसमें टू दी पॉइंट चीज़ें दी है। जैसे सेम पैटर्न आपके एसएससी का है बच्चों, वैसे ही सेम पैटर्न हमने इसको फॉलो किया है। हमने इस, इसके पैटर्न को ही एकदम अप टू दी लेवल, इसके एसएससी के पैटर्न के पैरेलल इस बुक को लिखा गया है। इसलिए बच्चों हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक दे दिया है और आप ऑनलाइन भी परचेज कर सकते हैं। चलिए बच्चों देखते हैं, इनसैटिएबल मीन्स होता है असंतुष्ट, जिसे संतुष्ट नहीं किया जा सके। इनक्रेडिबल मीन्स होता है अविश्वसनीय, इनक्रेडिबल अविश्वसनीय, that can not be, which can not be believed. And improbable means होता है असंभाव्य और इम्पॉसिबल, लगभग दोनों समथिंग रिलेटेड है। इम्पॉसिबल मीन्स भी होता है असंभव और इम्प्रोबेबल मीन्स होता है असंभाव्य, ऐसा होता है बच्चों। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। और नेक्स्ट क्वेश्चन है बच्चों, given below four jumbled word. Jumbled word है बच्चों, और जम्बल्ड वर्ड है, और first of these state the only way to have a friend to be one. First of these, देखिए फर्स्ट ऑफ दीज हमें लगता है ये वाक्य नहीं होगा, क्योंकि फर्स्ट ऑफ दीज मतलब इससे पहले कुछ रूल्स आए हैं जिस उस रूल जिसके लिए दीज का प्रयोग हुआ है, और इस दीज में फर्स्ट एंड सेकेंड का प्रयोग, फर्स्ट और सेकेंड आगे इसको डिवाइड कर रहे हैं। Like all relationship it is also governed by, it is also governed by कौन सा रिलेशनशिप, मतलब रिलेशनशिप के लिए इट का प्रयोग हुआ है, इसका मतलब ये किसी रिलेशनशिप के बारे में बता रहे हैं जो कि इससे पहले वर्णन हुआ है, जिसका मतलब वही आपका फर्स्ट सेंटेंस हो सकता है। फिर फ्रेंडशिप, आइए बच्चों ये हमें मिल गया सेंटेंस पहला, friendship is one of the most coveted relationship on the earth. आइए बच्चों सी से वाक्य शुरू होगा, इसका मतलब हमारा ये वाला ऑप्शन होगा नहीं, वन ऑप्शन होगा नहीं, और थ्री ऑप्शन होगा नहीं, ले दे के दो ऑप्शन होगा, टू एंड फोर। चलिए आइए देखते हैं, friendship is one of the most coveted relationship on the earth, thus one must be reliable as a friend to expert expect reliability in other. चलिए बच्चों अगला क्वेश्चन देखते हैं। ये, ये तो आपका सी के बाद डी हो गया, जबकि हम लोग ये देखते हैं सी के बाद बी क्या कह रहा है, friendship is one of the most coveted relationship on the earth. आगे कह रहे हैं the first of these, the first of these, like all relationship, like all relationship are, it is also governed by some well defined principle. कह रहे हैं कि जो सबसे कोवर्टेड रिलेशनशिप है उससे फ्रेंडशिप उसमें से एक है। फिर फ्रेंडशिप के बारे में आगे ये बता रहे हैं कि like all relationship it is also governed by some well defined principle, कुछ प्रिंसिपल द्वारा ये भी गवर्न्ड होते हैं। अब इसके बाद ये बता रहे हैं कि फर्स्ट ऑफ these और इन प्रिंसिपल में से फर्स्ट प्रिंसिपल क्या है, first, uh, first of these states that the only way to have a friend is to be one. तो इस तरह से हमको ऑप्शन करेक्ट मिल रहे हैं बच्चों, और हमें लगता है ये आपका तीन तो हम लोगों ने ऐसे कैंसिल कर दिया था और चौथा भी नहीं होगा, सीधे सीधे तीन, अ, सेकंड नंबर ऑप्शन आपका करेक्ट होगा और लास्ट होगा दस one must be reliable as a friend to expect reliability in other. इस तरह से आपका डी लास्ट हो जाएगा और आपका सेकेंड नंबर ऑप्शन जो है करेक्ट ऑप्शन होगा बच्चों। चलिए आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं, ग्रामेटिकल एरर, स्पॉटिंग एरर का क्वेश्चन है बच्चों, स्पॉटिंग एरर का क्वेश्चन है। क्या कह रहा है, ही इज मोर स्मार्टर। देखिए बच्चों जब आप एडजेक्टिव पढ़ेंगे, positive degree, super comparative degree, superlative degree, तो उसमें यह बताया जाता है कि कभी भी डबल कॉम्परेटिव का प्रयोग नहीं करना चाहिए, डबल कॉम्परेटिव का प्रयोग नहीं करना चाहिए। जैसे मोर भी कॉम्परेटिव डिग्री है, मोर भी कॉम्परेटिव डिग्री है और यहाँ पे स्मार्टर भी कॉम्परेटिव डिग्री है, तो इस तरह से ये डबल कॉम्परेटिव हो गया जो कि आपका गलत है और हम लोगों को गलत सेंटेंस यहाँ पे सेलेक्ट करना है। तो मोर स्मार्टर ये आपका करेक्ट आंसर होगा, क्योंकि यहाँ पे he is the smarter, he is smarter हो सकता था, मोर या तो more smart, he is more smart या ही इज स्मार्टर। इस तरह से आपका, अ, फोर नंबर क्वेश्चन जो है वो करेक्ट आंसर होगा। चलिए देखते हैं करेक्टली स्पेल्ड। चलिए दोस्तों देखते हैं करेक्टली स्पेल्ड कौन सा ऑप्शन जो है वो करेक्ट। मैनिपुलेट, मैनिपुलेट, मैनिपुलेट और देखिए तीनों में तो एक ही शब्द स्पेलिंग आया है। ये ग्राम, ये जो है टाइपोग्राफिकल एरर है, इसको जो है कि बच्चों इसमें से चार क्वेश्चन जो है ये चार, चार नंबर एक, गलत है, बाकी तीन का ऑप्शन सही है बच्चों। ये टाइपोग्राफिकल एरर है, इसको हम करेक्ट कर लेंगे। आइए बच्चों चलते हैं, देखते हैं नो इम्प्रूवमेंट, सेंटेंस इंप्रूवमेंट का क्वेश्चन है बच्चों। नो इम्प्रूवमेंट, इसमें से इस अंडरलाइन सेगमेंट में इंप्रूवमेंट करना है। He is, he made a desperate but also partial successful effort to change the ghastly topic. He made a desperate but also, देखिए बच्चों बट आल्सो का प्रयोग नॉट ओनली के साथ किया जाता है, नॉट ओनली के साथ बट आल्सो का प्रयोग किया जाता है। अगर वाक्य के शुरू में नॉट ओनली का प्रयोग हुआ होता, नॉट ओनली अगर यहाँ आया होता नॉट ओनली, तब तो बट आल्सो का प्रयोग सही था, मगर यहाँ पे नॉट ओनली नहीं आया है इसलिए बट आल्सो का प्रयोग यहाँ पे नहीं होगा बच्चों, बट आल्सो का प्रयोग नहीं होगा, केवल बट का प्रयोग होगा। तो यहाँ पे but partially successful effort, partial भी नहीं होगा, पार्शियली आंशिक रूप से, आंशिक रूप से सफल, तो पार्शियली सक्सेसफुल एफर्ट हो जाएगा। चलिए बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है 18 नंबर क्वेश्चन, एंटोनिम सेलेक्ट करना है बच्चों। एक्स्ट्रावेगेंट, एक्स्ट्रावेगेंट मीन्स होता है बच्चों खर्चीला, बहुत ज्यादा खर्चीला, इसको एक्स्ट्रावेगेंट बोलते हैं। और इसका जो एंटोनिम्स होता है बच्चों वो होता है थ्रिफ्टी, कंजूस। इसका एंटोनिम्स जो होता है वो कंजूस होता है, बहुत ज्यादा खर्चीला का एंटोनिम्स जो होता है बच्चों वो कंजूस होता है। इस तरह से हमारा फोर्थ नंबर ऑप्शन करेक्ट होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में passive form, select the correct passive form. चलिए it is time to serve the dinner, it is time to serve the dinner, ये इंपरेटिव सेंटेंस है बच्चों। ये जो है it is time to serve the dinner, ये इंपरेटिव सेंटेंस है। और इंपरेटिव सेंटेंस का एक रूल होता है बच्चों कि यदि इंपरेटिव सेंटेंस में टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का प्रयोग हुआ है, टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का प्रयोग हुआ है। आइए बच्चों इसको थोड़ा इरेज करते हैं फिर आपको बताते हैं। चलिए बच्चों देखते हैं, यदि इंपरेटिव सेंटेंस में टू प्लस वर्ब का, टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का प्रयोग हुआ है तो इसका पैसिव बनाते समय टू को टू बी में बदल दिया जाता है, to be, to be plus verb की थर्ड फॉर्म का प्रयोग तो पैसिव वॉइस में होता ही है। तो ये जो है टू प्लस वर्ब के फर्स्ट फॉर्म को टू बी प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म में बदल दिया जाता है। तो it is time to serve the dinner, तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा बच्चों कि it is time the dinner to be served, it is time the dinner to be served. और इस तरह से आपको करेक्ट आंसर पहला ऑप्शन में मिल रहा है, तो पहला ऑप्शन आपका सही होगा। चलिए बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन है बच्चों। ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है? ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन कह रहा है बच्चों कि select the most appropriate, fill in the blanks है। The accident victim यहाँ पे टू का प्रयोग होगा। टू टू से पहले यहाँ ब्लैंक्स होगा बच्चों the accident victim to his injuries before he could be taken to hospital. और करेक्ट आंसर होगा शकम शकन मीन्स होता है परास्त होना या पस्त होना पस्त होना। यहाँ पे ये कह रहा है कि जो एक्सीडेंट विक्टिम है वो अपने इंजरी से, जो अपने जो घायल था उससे चोट से इतना जो है हॉस्पिटल ले जाने तक तो एकदम पस्त हो गया था। चलिए बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Question number question number question number twenty one से ट्वेंटी फाइव तक। आइए बच्चों देखते हैं। और ये क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन से ट्वेंटी फाइव तक है। क्वेश्चन क्लोज टेस्ट। आइए बच्चों देखते हैं Bhopal gas tragedy. Bhopal gas common sense का प्रयोग करना चाहिए बच्चों, और भोपाल गैस ट्रेजेडी के बारे में सारे लोग जानते होंगे, इसलिए नई कहानी नहीं है, आप इसमें थोड़ा कॉमन सेंस लगाइएगा। Bhopal gas tragedy has been described as the word, और यहाँ पे चार ऑप्शन है, वर्स, बेस्ट, बैड और वर्स्ट। बैड मीन्स होता है बुरा, ठीक बच्चों, इसका जो है कि कॉम्परेटिव डिग्री वर्स्ट होता है और इसका सुपरलेटिव डिग्री वर्स्ट हो जाता है। और जब भोपाल गैस ट्रेजेडी की तुलना कर रहे हैं पूरे विश्व से, as the word, as the words हो रहा है, तो यहाँ पे सुपरलेटिव डिग्री का प्रयोग होगा और यहाँ पे वर्स्ट होगा बच्चों। W O R S T, worst industrial disaster, मतलब विश्व की सबसे भयानक औद्योगिक त्रासदी थी, औद्योगिक घटना थी जो भोपाल गैस कांड था। चलिए बच्चों नेक्स्ट है 42 टन्स ऑफ मेथिली सोसाइनेट, और इसके बाद चार ऑप्शन है, flowed, emitted, release, leaked. Gas क्या हुआ था बच्चों? गैस क्या हुआ था भोपाल गैस में? गैस लीक हुआ था। और सीधे सीधे आपको ऑप्शन दिख रहा है लीक्ड, तो आप सीधे सीधे लीक्ड को टिक करेंगे और आगे बढ़ जाएंगे। और आगे क्वेश्चन है from the steel container, in steel container से गैस लीक हो गया था। फिर डैश है the Union Carbide factory and released a cloud of. अब यहाँ है बिसाइड, अक्रॉस, एट, अलांग। जब गैस लीक्ड होती है तो वो क्या होती है? चारों तरफ फैलती है। गैस किसी एक डायरेक्शन में तो जाती नहीं, वो चारों तरफ फैलती है, इसलिए अक्रॉस का प्रयोग करते हैं। अक्रॉस का प्रयोग करते हैं। वो क्या है? यूनियन कार्बाइड फैक्ट्री में चारों तरफ फैल गई एंड रिलीज्ड अ क्लाउड, एक बादल का निर्माण किया। और वो बादल कैसा था? डेथली, घातक था, जानलेवा था। कई लोगों की जान गई, आप तो जानते ही हैं। तो इसलिए वो कह रहा है कि एक जानलेवा बादल वहां पे गैस का बादल एक बना दिया, जानलेवा गैस का बादल वहां पे रिलीज किया। It left a legacy, it left a legacy of instant And deferred, instant and deferred. बच्चों इसका मतलब क्या होगा, इसने विरासत में क्या छोड़ा, इसका परिणाम क्या हुआ? जब वहां पे गैस का क्लाउड बना तो उसका परिणाम क्या हुआ? परिणाम ये हुआ बच्चों कि इंस्टेंट डेथ हुई, तत्काल भी लोग मरे और डेफर्ड और बाद में भी लोग मरे। जैसा कि आप सुन, जैसा कि सुना जाता है कि भोपाल गैस ट्रेजेडी से आज भी वहाँ के लोग प्रभावित हैं, उनके जो बच्चे हैं, उनकी जो पीढ़ियां हैं, तो इसलिए ये कह रहा है डेफर्ड डेथ, मतलब डिलेड, बाद में भी इसका दुष्परिणाम सामने आया। इस तरह से एक सेट आज बच्चों हम लोगों ने और कंप्लीट कर लिया। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी, और पसंद आई तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन दबाइए। नेक्स्ट वीडियो जैसे ही हम अपलोड करेंगे वैसे ही आपको तुरंत आपको नोटिफिकेशन उसका मिल जाएगा। और दोस्तों के साथ शेयर भी करिए बच्चों। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।